Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Mphasis की ओर से जून क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट आउट हो चुका है कंसोलिडेटेड और स्टैंड अलोन का, जो कि आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर्स की बात करें तो नंबर्स जो दिए गए मिलियंस में नंबर्स है, पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। इनकम में थर्टी फोर हंड्रेड नाइन्टी सिक्स करोड़ का, मार्च 24 में थर्टी फोर हंड्रेड सेवेंटी सिक्स करोड़ का और जून 23 में thirty three hundred two point three crore का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों की इनकम में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। एक्सपेंसेस हुआ है twenty nine hundred fifty eight point six crore का, जून मार्च 24 में twenty nine hundred fifty three point nine crore का और जून 23 में twenty seven hundred seventy six point five crore का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस भी quarter on quarter, year on year में इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 537.3 करोड़ का मार्च 24 में 522.3 करोड़ का और जून 23 में 525.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 404.5 करोड़ का मार्च 24 में 393 करोड़ का और जून 23 में 396 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year में प्रॉफिट में इंप्रूव किया है, इंक्रीज किया है। ईपीएस 21.25 रुपीज़ का quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। सेगमेंट वाइज बी एफ एस मतलब कि banking, banking and financial services, logistics and transportation, technology, media and telecom, insurance, others और हेजिंग, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो या फिर year on year, income profit दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। स्टैंडअलोन में इनकम है 2367 करोड़ का, मार्च 24 में 2296.9 करोड़ का और जून 23 में 2362 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है लेकिन ईयर ऑन ईयर में भी इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 1819.4 करोड़ का मार्च 24 में 1848 करोड़ का और जून 23 में 1845 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। इनकम में इंक्रीज है लेकिन एक्सपेंस बहुत कम हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में इंप्रूव किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 547.6 करोड़ का मार्च 24 में 448.6 करोड़ का और जून 23 में 516.9 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year के ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज है। नेट प्रॉफिट 414.6 करोड़ का मार्च 24 में 298 करोड़ का और जून 23 में 373.8 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 21.79 रुपीज़ का quarter on quarter, year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस स्टैंडअलोन हो या कंसोलिडेटेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम ही नहीं बल्कि प्रॉफिट भी कंपनी का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। और अगर हम इसके कुछ रेशियोज की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए कंपनी जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईपीएस 2.8 करोड़ का, सॉरी 2.8% का इंक्रीज किया। टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू इस बार जो आया है कंपनी को 319 मिलियन यूएस डॉलर का फर्स्ट क्वार्टर 25 फाइनेंशियल का देखने को मिला है। ग्रॉस रेवेन्यू इस बार ईयर ऑन ईयर में 4.6% का इंक्रीज किया है और यहाँ पे जो डिक्लाइन, यहाँ पे अगर देखिए रेवेन्यू इंक्रीज किया है और जबकि डिक्लाइन किया है ईयर ऑन ईयर में, कांस्टेंट करेंसी जो है 3.1% का इंक्रीज किया है। और कंपनी का डायरेक्ट रेवेन्यू पॉइंट सिक्स परसेंट का इंक्रीज किया ईयर ऑन ईयर में और कांस्टेंट करेंसी जो है 4.1% का इंक्रीज किया है। और अगर हम बात करेंगे नई न्यू टीसीवी जो कंपनी को मिला है, total contract value 319 million US dollar का इस बार मिला डायरेक्ट, जो कि 84% नई न्यू जेन सर्विस में दिया गया है। कंपनी का प्रॉफिट भी इस बार का ईयर ऑन ईयर में 2.1 करोड़ का 2.1% का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला। One of the world's largest fintech organisation जो है सो इंगेज किया है mphasis के साथ। और इसके अलावा mphasis जो है ग्लोबल फाइनेंशियल सर्विसेज के साथ जो है सो इस बार का मतलब कि इस बार इसी क्वार्टर में डील मिला है, कंपनी को पार्टनरशिप किया, ग्लोबल एम्प्लॉय बेनिफिट्स और एडमिनिस्ट्रेशन पार्टनर प्रोवाइडर बन चुका है कंपनी। और यहाँ पे देख सकते हैं one of one of the leading North American TPA जो है सो इसको सिलेक्ट किया mphasis को एग्जिस्टिंग पोर्टल्स के लिए वेबसाइट एक्सपीरियंस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। तो गाइस यहाँ पे कंपनी को बहुत सारे डील वगैरह इस बार मिला है, जो एक पॉजिटिव साइन है कंपनी का। टेन फोर्टी सॉरी टेन ट्वेंटी फाइव में लेट नाइट इसका रिजल्ट आया था। Twenty eight hundred forty seven point nine rupees पे कंपनी का शेयर ट्रेड कर रहा है, जीरो पॉइंट सेवन परसेंट का लॉस हुआ है और वन फाइव डे में एट जीरो पॉइंट एट परसेंट का लॉस है और वन मंथ में एटीन परसेंट का प्रॉफिट है। कंपनी जो है अगर देखा जाए ट्वेंटी थर्ड जुलाई को एक अच्छी पोजीशन बनाई थी, हाई बनाया था, उसके बाद कंपनी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। सिक्स मंथ से ट्वेल्व पॉइंट नाइन परसेंट का प्रॉफिट है। तो गाइस अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री तो आप ले सकते हैं। अगर आप इसमें एवरेज करना चाहते हैं तो एवरेज भी कर सकते हैं, आप इसको होल्ड कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल कंपनी और रिजल्ट भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया है। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.